अब हम ये देखेंगे कि हम किस तरीके से जो एक डाटा सेट है, लार्ज सेट ऑफ डाटा है, हम उस पर किस तरीके से filters लगा सकते हैं, क्योंकि filters जो होते हैं हमें टू द पॉइंट डाटा को सर्च करने में हेल्पफुल रहते हैं। लेट्स सपोज हमारे पास एक लार्ज सेट ऑफ डाटा है और इस पर हमने Filter लगाने हैं ताकि हम उसको आसानी से किसी स्पेसिफिक Filter को सिलेक्ट करके अपने डाटा जो रेलिवेंट डाटा है उसको सर्च कर सकें। एक large set of data set में, एक लार्ज डाटा सेट में अपने रेलिवेंट जो डाटा सेट है उसको सर्च कर सकें। उसके लिए क्या करते हैं, हम Filter लगाते हैं। Filter किस तरीके से लगाते हैं, किसी भी एक सेल पे क्लिक करने के बाद आप जो आपके पास डाटा टूल बार मेन्यू है उसमें आप जब sort and filter tool bar group पे जाएंगे तो Filter पे क्लिक करें तो आपके जो हेडर होंगे डाटा सेट के उन तमाम हेडर्स पे Filter जो है लग जाएंगे। अब आप उन filters को यूज़ करते हुए डाटा सेट को आप सर्च कर सकते हैं। लेट्स सपोज डिपार्टमेंट वाइज है, मैं डिपार्टमेंट पे क्लिक करता हूँ और मैं कहता हूँ कि सारे डिपार्टमेंट्स का नहीं, मुझे सिर्फ और सिर्फ एचआर डिपार्टमेंट का डाटा शो करवाए। ओके पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास सिर्फ रेलिवेंट डाटा जो एचआर से रिलेटेड होगा वो शो होगा। अब अगर मैं इस Filter को सिलेक्ट ऑल करता हूँ, ओके करता हूँ, तो ये मेरे पास फिर उसी कंडीशन में शो हो जाएगा। सैलरी पे मैं Filter लगाता हूँ कि मुझे सारे वाले नहीं, जिनकी ये स्पेसिफिक सैलरी अमाउंट है वो मुझे डाटा शो हो जाए। इसी तरीके से अगर मैं एम्प्लॉय डेट ऑफ ज्वाइनिंग पे जाऊँ तो जिनकी ज्वाइनिंग 2019 की है मैं उस पर क्लिक करूँगा तो मेरे पास जो डाटा होगा वो उसके रेलिवेंट शो हो जाएगा। अब इसी तरीके से अगर मैं डेट ऑफ ज्वाइनिंग पे जाऊं और अगर मैं कहूं ये सिलेक्ट ऑल नहीं, जिनकी 2017 की डेट ऑफ ज्वाइनिंग है उस पर क्लिक करें तो वो तमाम डाटा सेट जिनकी जिनमें जो 2017 से रेलिवेंट एम्प्लॉयज़ हैं वो हमारे पास जो डाटा सेट है वो शो हो जाएगा। ये वो मेथड है जिसके ज़रिए से हम filters लगा के लार्ज डाटा सेट में से अपने रेलिवेंट जो डाटा सेट होता है उसको Filter करके हम यूज़ कर सकते हैं।